इंसान की हड्डियों से बनाई जाने वाली साइकोएक्टिव ड्रग ने पश्चिम अफ्रीका देश सिएरा लियोन में एडिक्ट को कब्र खोदने के लिए मजबूर कर दिया है। बीबीसी की एक रिपोर्ट के मुताबिक इस भयानक खतरे ने सिएरा लियोन को राष्ट्रीय आपातकाल घोषित करने के लिए मजबूर कर दिया है। फ्रीटाउन में पुलिस अधिकारी Zombie ड्रग को बनाने के लिए कब्रों को खोदने की कोशिश करने वाले लोगों को रोकने के लिए कब्रिस्तान की सुरक्षा कर रहे हैं। बता दें कि इस ड्रग को कुश कहा जाता है और इसे अलग-अलग प्रकार के विष पदार्थों से बनाया जाता है, जिसका एक मुख्य हिस्सा इंसान की हड्डियां भी है। ये मादक पदार्थ पश्चिम अफ्रीका देश में पहली बार लगभग छह साल पहले उभरा था। ये ड्रग देश में एक व्यापक समस्या बन गई है और इसके डीलर कथित तौर पर गंभीर लुटेरे बन गए हैं, जो मांग पूरी करने के लिए हजारों कब्रों से कंकाल चुरा रहे हैं।